कोई नमश्कर हुआ दोस्तों कॉरिंटीन में आप लोग का स्वागत है और आज जो बात करने वाले हैं आइफोन 12 के बारे में तो आइफोन 11 जो है वो सब्टेंबर के अंदर रिलीज वो अधर 2019 के अंदर लेकिन 2020 जो है आप लोग को पता ही कैसा जा रहा है कॉरिंटीन में सब लोग बैठे हुआ हैं लॉक्डान जो है वो बहुत सारी कंट्रीज के अंदर चल रहा है और कोविट 19 जो है वो लगाता जो है वो फैलता जा रहा है तो उसकी वजह सकता है कि आइफोन 12 का जो प्रोडक्शन है वो जो है वो लेट हो और आइफोन 12 जो है अपने को सेप्टेंबर के अंदर रिलीज ना हो वो जो है वो उक्टोबर तक जो है वो रिलीज हो या फिर ऑक्टोबर के भी बात अपनेंटली तब जाके यह वो लोगों के हाथ मा आगा मास प्रोडक्शन के जरीए अब बात करूंँ प्राइस के तो इंडिया के अंदर जो है वो यूसे के अपरेसर में प्राइस जो है वो कफी ज्यादा रहेंगी क्योंकि अमेशा जो है वो ऐसा ही होता है यह आपको नौर्म वाला आइफोन ट्याल के प्राइस जो है वो 68,000 तक की जो है वो देखने को मिल रही है आइपो प्रो यहापको एक लाग 6-7,000 की ज जो है वो आउट डेट हो जाएगा क्योंकि 5G जो है वो काफ़ी ज़्यादा तेजी से जो है वो सब के सब जो है वो यूज करने वाले हैं आगे आने वाले सालों के अंदर और साथ बात करूं डिजाइन के तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि आइफोन 11 जैसा डिजाइन ह चीज जो मैं बात करूं उसकी नौच की तो आइफोन 12 की नौच जो है वो काफी ज़्यादा जो है वो छोटी रहेगी यह लोग नौच को जो है वो पूरी की पूरी तरीके से अलिमिने नहीं कर सकते अभी भी यूगि टेकनोलोजी जो है वो इतने ज़्यादा अच्छी त एस कंपेर्ट तो 11 क्योंकि इसके नौच है वह वह काफी ज़्यादा बढ़ी है जैसे कि अब लोग देख सकते हो तो इस से ज्यादा छोटी नौच आपको आइफोन 12 में देखने को मिलेगी और पीछे के के कैमरा के तो पीछे की तरफ आपको आइफोन 11 के अंदर जो है व वह मिलेगा जैसे कि लोग जो है वह बोल रहे हैं तो इक तरीके से पीछे की तरफ आपको तीम कैमराज ही देखने को मिलेंगे लेकिन वह अपीरियंस हैसी देगा कि पीछे की तरफ जो है वह चार कैमराज है और सासे नहीं था आइफोन 6 से इन लोगों ने ऐसी चीज़े जो है वह देना को स्टार्ट कर दिया लेकिन जैसे कि आप देख सकते हो कि अकसर जो है आइफोन 6 थे आइफोन 7 थे वह काफ़ी दा पतले थे और आइफोन 11 प्रो जो है वह काफ़ी ज़दा मोटा है क्योंकि नहीं लोगों ने इसमें से 3D टच हटा दिया बलकि इसको जो ह और आइफोन के साइट्स को जो है बिलकुल फ्लैट कर दिया है तो यहाँ पर आपको आइफोन 5S जैसी फ्लैट साइट्स जो है वह देखने को मिलेंगे आइफोन 12 के अंदर जो भी तुब्योंस रेंटस के अंदर जो है वह काफ़ी दा अच्छा लग रहा है और आइफोन जो तीन मॉर्डल जो कि अकसर आईफोन जो है वह यह रिलीस करता है to be honest साल बर साल जो है आपने आइफोन के मॉडल बढ़ता रहता है यहाँ पर रूमर्स जो है यह भी ब wrote कि आईफोनC plus भी जो है वह आने वाला है लॉक्टाउन खतम होने के बाद में तो वह भी जो है वो एक तरीका से देखा जाएगा कि वो true है कि नहीं है लेकिन यह वाले rumors जो है बोरने है कि यह जो है वो चार model जो है वो release होएगा एक iPhone 12 जो है वो normal वाड रिलीज होएगा जो कि 6.1 इंच का होगा जो कि एक तरीका से iPhone 11 का upgrade होएगा और iPhone 12 Pro और iPhone 12 Pro Max लेकिन एक और iPhone 12 जो है वो release हो रहा है जिसका screen size जो है वो 5.4 इंचे जो कि सबसे ज़र छोटा iPhone एक तरीके से देखा जाए तो अभी तक release होने वाला अगर अपन iPhone SE और 8 वागेटा को exclude करें तो इसके पीछे जो है वो दो cameras होएंगे और Apple का A14 Bionic चिप आएगा जो कि इस साल के सारी सार आइफोन के अंदर आने वाला है तो इक तरीके सारी सार आइफोन जो है वो काविदा शांदर वाली performance देंगे as usual सारसे अंदर बात करूँ आगे कि डिस्प्ले के तो जैसे है नहीं बता कि छोटी सी नौच तो आएगी साही लेकिन डिस्प्ले के भी जो है वो improvement लोगों ने करा है इस बार जो है वो 120 हर्ट्स के डिस्प्ले आने के chances है आईफोन के अंदर तो एक तरीके से यह वाली चीज अगर app पर release करता भी है तो भी कोई सा surprise जो है वो नहीं होगा और अगर release नहीं करता है तो भी कोई सा भी surprise नहीं होगे लेकिन एक चीज जो है वो सबका attention जो है वो खेंच रही है और वो यह है कि touch ID जो है वो वापिस से आ सकती है वो भी in display fingerprint sensor के जैसे जैसे कि आपको Samsung और OnePlus के flagship में जो है वो देखने को मिल रही है वो चीज जो है आईफोन के अंदर भी आ सकती है तो अगर यह वाली चीज आती है तो एक तरीके से काफी जा लोग जो है वो थोड़ा surprise होएंगे कि touch ID वापिस आ जाएगी I'm back साथ सत काफी जादा लोग बोले रहें कि iPad Pro के अंदर जैसे कि USB Type-C आई थी तो iPhone के अंदर भी USB Type-C जो है वो आनी चाहिए हाले कि मुझे लगता नहीं है कि Apple जो है ऐसा करेगा लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि वो ऐसा करे परकि eventually मेरे सारी की सारी चीज़र जो है Type-C से चार्ज होती है और एक ही चीज़ है जो कि Type-C से चार्ज नहीं होती और उसके लिए मुझे एक अलग सा चार्जर करने की ज़रत पढ़ती है मैं जहां भी जाता हूँ तो apparently अभी तक तो यही ते सारी एक सारी लीक से लूमर्स आयो होगा को यहली वीडियो पसना है यह भायू लाइक करने इस वाली वीडियो को सब्सक्राइब करने मेरे चैनल को और बेल आक्न में दबाना मत भूलना दिस में स्टेविट से लिग भाई यो जेहिंद